Everyone, welcome to my channel. It's me Simran Sahni. तो all the class 10 English students, I hope आपकी अच्छे से प्रिपरेशन हो रही होगी। तो इस वीडियो में हम वन शॉट रिवाइज करने वाले हैं अपनी सारी की सारी पोएम्स को, ठीक है। तो जितनी भी पोएम्स हैं उनके important literary devices, central idea को मैं यहाँ आपको रिवाइज करवाने वाली हूँ। So let us start this video. Start करते हैं अपनी PoemDust of Snow से, ठीक है। तो पहले डिस्कस करते हैं लिटरेरी डिवाइसेस, ठीक है। लिटरेरी डिवाइसेस पे मैंने एक बहुत डिटेल वीडियो बनाई है 10 से 12 मिनट की, और उसमें मैंने आपको सारे ही लिटरेरी डिवाइसेस एक्सप्लेन करे। एलिट्रेशन क्या होता है, मेटाफर क्या होता है, सिमिली क्या होती है, कि आप किसी भी लाइन में पहचान जाओ कि कौन सा Poetic Device यूज है। तो एक बार उस वीडियो को बिफोर योर एग्जाम देख लेना, सो दैट आप खुद से हर एक लिटरेरी डिवाइस, Poetic Device को पहचान पाओ। और यहाँ पे एक बार देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले बता रही हूँ मैं, जो हमारे हर एक पोएम में यूज हुए। तो सबसे पहले एलिट्रेशन। एलिट्रेशन क्या होता है? जब क्लोजली कलेक्टेड वर्ड्स में, ठीक है, सेम अल्फाबेट से या सेम कॉन्सोनेंट से अगर कोई वर्ड शुरू हो रहा हो या सेम साउंड हो रही हो तो उसको हम क्या कह देते हैं, एलिट्रेशन, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे देखो हैज गिवन माई हार्ट, तो यहाँ पे हैज एंड हार्ट पास पास क्लोजली कनेक्टेड वर्ड है। एच भी हैज से शुरू, हैज भी एच से शुरू हो रहा है एंड हार्ट भी एच से शुरू हो रहा है, तो करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे एलिट्रेशन, ठीक है। Next and save some part, अब यहाँ पे देखो सेव्ड भी एस से शुरू हो रहा है एंड सम भी एस से शुरू हो रहा है, तो यहाँ पे भी एलिट्रेशन यूज हुई है। तो एलिट्रेशन पहचानने का तरीका समझ गए। बहुत सारे एलिट्रेशन के एग्जाम्पल है, मिकी माउस एलिट्रेशन, एम से मिकी, एम से माउस, ठीक है। कोका कोला, टाइनी टन, बहुत सारे एग्जाम्पल्स होते हैं। तो एलिट्रेशन पहचानना आप सीख गए, ठीक है। नेक्स्ट आया एजोनेंस। एजोनेंस क्या होती है? जब कभी वॉवल साउंड रिपीट हो रही होती है तो उसको एजोनेंस कहते हैं। वॉवल्स तो पता है ना, रिकॉल करके बता दो कमेंट्स में वॉवल्स मुझे सारे। तो यहाँ देखो shook down on me, shook down on me, तीनों में ही जो है कौन सी साउंड रिपीट हो रही है, shook down on, O sound repeat हो रही है, तो ये हो गया एजोनेंस, ठीक है। नेक्स्ट इंजैबमेंट। इंजैबमेंट क्या होता है गाइस? जब 3 से 4 लाइनें हैं या मोर देन 4 लाइन्स हो गई और एक भी पंचुएशन मार्क यूज नहीं होता तो उसे इंजैबमेंट कहते हैं। और ये तो हमारी पूरी पोएम ही इंजैबमेंट है। When the same sentence continue to take the next line without the use of any punctuation mark, comma, full stop, कुछ भी यूज नहीं हुआ है, it is called enjambment, it has been use throughout the poem, ठीक है। नेक्स्ट आपको बता रही हूँ कुछ वर्ड मीनिंग्स, ठीक है। जो सबसे पहले dust of snow. Dust of snow मतलब क्या है? कोई मिट्टी थोड़ी गिरी थी पोएट पे, नहीं, क्या गिरा था? फाइन पार्टिकल्स ऑफ डस्ट गिरे थे। तो डस्ट ऑफ स्नो मतलब क्या है? फाइन पार्टिकल्स ऑफ स्नो है, ठीक है। नेक्स्ट हेमलॉक ट्री याद रखना है, ये एक पॉइजनस ट्री होता है with small white flowers and hemlock tree is poisonous tree, ठीक है। माउंटेन एरियाज में मिलता है ये। नेक्स्ट Poetic Device एक और इंपॉर्टेंट है हमारा मेटाफर। मेटाफर क्या होता है? जब भी कंपैरिजन होता है विदाउट यूजिंग लाइक और एज, तो वो कंपैरिजन को हम क्या कह देते हैं, मेटाफर। अब यहाँ पे देखो डस्ट और स्नो लिखा गया है, अब कोई मिट्टी थोड़ी गिरी थी, नहीं, जो स्नो फ्लेक्स होती है ना, छोटे छोटे बहुत माइन्यूट पार्टिकल्स और स्नो, उसको क्या कहते हैं, स्नो फ्लेक्स। बट यहाँ पे पोएट ने स्नो फ्लेक्स की जगह डस्ट यूज करा है, तो डस्ट इज अ मेटाफर, ठीक है। एंड हार्ट में सिनिकडो, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट आइडियाज देखो, आपको पता है बहुत सिंपल पोएम है और बहुत ही ब्यूटीफुली एक्सप्लेन करा गया है पोएम को, दैट सिंपल एक्शंस भी हमारे ऊपर ग्रेट इंपॉर्टेंस ले आते हैं एंड नेचर में हमारे को हील करने की पावर होती है। जैसे हमने देखा कि पोएट का मूड पहले अच्छा नहीं था, वो हमें लास्ट में पता चलता है, the day I had ruined, उन्होंने बोला ना जो दिन मैंने खराब कर दिया था। क्या होता है, पोएट चल के जा रहे होते हैं और वो हेमलॉक ट्री के नीचे से निकल के जाते हैं। हेमलॉक ट्री के ऊपर एक क्रो बैठा होता है और हेमलॉक ट्री एंड जो क्रो है दोनों ही नेगेटिव सिंबल्स माने जाते हैं कई जगहों पे, ठीक है। तो पोएट जब हेमलॉक ट्री के नीचे से निकल के जाते हैं उनके ऊपर क्या होता है, क्रो की वजह से उनके ऊपर फाइन पार्टिकल्स ऑफ स्नो यानी कि डस्ट ऑफ स्नो गिर जाती है। और जैसे ही उनके ऊपर डस्ट ऑफ स्नो गिरती है उनका मूड रिजॉइस हो जाता है, यानी कि वो खुश हो जाते हैं, हैप्पी हो जाते हैं। और वो हमें कहते हैं that it has save some part of the day I had जो दिन मेरा खराब हो गया था वो अच्छा हो गया है। तो that means poet ने हमें बहुत सारे मैसेजेस दिए हैं इससे। सबसे पहले तो उन्होंने ये मैसेज दिया है that nature में ना हमारे को हील करने की पावर होती है, ठीक है। और उन्होंने क्या मैसेज दिया, कई बार simple actions can have great importance and दुनिया की कोई भी चीज़ नेगेटिव नहीं होती है। जैसे माना गया क्रो को और हेमलॉक ट्री को कई जगह पे नेगेटिव, बट पोएट के लिए वो पॉजिटिव माने गए, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कुछ important ideas of the poem. Next poem पे मूव करते हैं, कौन सी पोएम है हमारी, फायर एंड आइस, ठीक है। वैसे मैंने आपको अभी रिसेंटली बहुत डिटेल में सारी पोएम समझाई है, अगर वीडियो नहीं देखी है तो जल्दी से रिवीजन कर लो वन शॉट, और यहाँ पे भी एक्सप्लेन कर रही हूँ, ठीक है। तो देखो यहाँ पे की पॉइंट्स में क्या है, सबसे पहले तो एक सिंबॉलिक पोएम है। सिंबल्स कौन सी यूज कर गए हैं, फायर एंड आइस। फायर क्या शो कर रही है, ह्यूमन इमोशन कौन सा वाला, डिजायर, हमारी महत्वाकांक्षा, हमारी इच्छा है, ठीक है। एंड आइस क्या शो कर रही है, हेटरेट, नफरत, ठीक है। तो यहाँ पे पोएट हमें बताते हैं, उनका ओपिनियन ये है कि दुनिया खत्म हो सकती है फायर से भी और आइस से भी। और इसको अगर हम ह्यूमन इमोशन से ले, जैसे फायर होती है ना, अगर कभी कहीं आग लग जाए तो एकदम से वो फैल जाती है, बहुत डिस्ट्रक्शन करती है। वैसे ही अगर हमारी डिजायर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाए तो वो भी हमारे को डिस्ट्रक्ट कर देंगी, डिस्ट्रॉय कर देंगी। नेक्स्ट आइस, आइस क्या होती है, उन्होंने एग्जाम्पल आइस का शो करा है एज हेटरेट, नफरत जो होती है स्लो डिस्ट्रक्शन लेकर आती है, यानी कि अगर आप नफरत कर रहे हो किसी से स्लोली स्लोली इनर जो है आप भी खुश नहीं रह सकते हो। तो वो कह रहे हैं that fire and ice दोनों ही इक्वली जो है हमारे वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय कर सकती है। This is a symbolic poem. Fire जो है ह्यूमन डिजायर शो कर रहा है एंड आइस क्या है, ह्यूमन इमोशन हेट्रेड को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अब इसके एनालिसिस करते हैं हम इसके लिटरेरी डिवाइसेस का। तो पहला लिटरेरी डिवाइस जो है मैंने हाईलाइट करा है वो है एजोनेंस। एजोनेंस अभी ऊपर करा है ना, कौन सा एजोनेंस हमारा, जिसमें वॉवल साउंड रिपीट होती है। तो यहाँ पे वॉवल साउंड रिपीट हो रही है, I hold with those who favour fire. कौन सा वॉवल रिपीट हो रहा है, ओ रिपीट हो रहा है, I hold with those who favour fire, ठीक है। तो ओ साउंड बार बार रिपीट हो रही है, तो एजोनेंस। नेक्स्ट हो गया एलिट्रेशन। एलिट्रेशन पहचाना तो I hope आपको अभी तक आ जाए आ चुका होगा, ठीक है। तो I hold with those who favour fire, favour fire, F से फेवर, एफ से फायर, एलिट्रेशन, ठीक है। नेक्स्ट इमेजरी यूज करी गई। अब इमेजरी क्या होती है, imagery is use to make readers perceive things involving their five senses. जब आपकी फाइव की फाइव सेंसेस इन्वॉल्व होती हैं तो उसमें इमेजरी यूज होती है।
तो यहाँ
पे इमेजरी कहाँ पे यूज हुई है, some say the world will end in fire, यहाँ पे हुई है। एंड नेक्स्ट हुई है to say that for destroying ice is also great, यहाँ पे इमेजरी को यूज करा गया है। नेक्स्ट आया हमारा सिंबॉलिज्म। सिंबॉलिज्म आप समझ गए, सिंबल्स यूज करे गए हैं। Fire is the symbol of desire and ice symbolises hatred, ठीक है। नेक्स्ट एनाफोरा यूज हुआ है। Anaphora refers to the repetition of word और expression in the first parts of the words. अगर कोई वर्स है उसके स्टार्टिंग में अगर कोई एक्सप्रेशन कोई फ्रेज रिपीट हो रहा है तो उसको एनाफोरा कहते हैं। जैसे कि some say the world will end in fire, some say in ice. तो यहाँ पे सम से रिपीट हुआ ना, स्टार्टिंग के एक ही लाइन में दो बार सम से रिपीट हो रहा है एक ही एक्सप्रेशन में, तो ये क्या हो गया, एनाफोरा हो गया, ठीक है।
इंपॉर्टेंट वर्ड
मीनिंग देखते हैं। वोकैबुलरी बेस्ड क्वेश्चन के लिए इंपॉर्टेंट है। पेरिश मतलब होता है डाई, डिस्ट्रॉय होना, ठीक है। सफाइस मतलब बी सफिशिएंट। डिजायर क्या है, स्ट्रॉन्ग फीलिंग हो गई आपकी, wanting to of having something. Favour, approval, ठीक है। तो ये हो गया कुछ फायर एंड आइस का quick revision. Now let's see the next poem, that is a tiger in the zoo. Next poem पे मूव करते हैं, that is a tiger in the zoo. अगर tiger in the zoo poem अभी नहीं पढ़ी तो प्लीज गाइज एक बार इस पोएम को जाकर रिपीट देख लेना। वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट कर दिया, वन शॉट रिवीजन सीरीज, जिसमें मैंने बहुत डिटेल में सारी ही पोएम्स को, चैप्टर्स को एक्सप्लेन करा है। स्पीड तेज करके टाइगर इन द ज़ू का एक्सप्लेनेशन सुन लेना, बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है। A very deep meaning this poem have. क्या हमें इस पोएम में पोएट ने हमें मैसेज दिया है, हमने देखा कि किस तरीके से टाइगर को रिप्रेजेंट करा गया। टाइगर कैसा है, जो जू वाला टाइगर है उसको कैसे शो करा गया है कि वो जो है क्वाइट रेज में स्टॉक कर रहा है केज के अंदर, इग्नोर कर रहा है विजिटर्स को, एंड उसकी स्ट्रेंथ कहाँ है, बिहाइंड द बार्स है। एंड लास्ट पैराग्राफ में यानी कि लास्ट एक्सट्रैक्ट में हमें बताया कि रात को जो है वो क्या कर रहा है, वो सिर्फ शाइनिंग स्टार्स को देख रहा है एंड पेट्रोलिंग कार्स की आवाज़ें सुन रहा है। और कंट्रास्ट शो करने के लिए जंगल वाले टाइगर को भी दिखाया कि जंगल वाला टाइगर क्या करता है, वो स्नाल करता है कहाँ पे, ग्रास के अंदर, किसका वेट करता है, प्लम्प डियर का वेट करता है वाटर होल के पास में कि भैया डियर आएगा और वो शिकार करेगा। तो बेसिकली टाइगर का कंट्रास्ट शो करा गया between the tiger in the zoo and tiger in the jungle. जंगल वाले टाइगर को शो करा एंड जू वाले टाइगर को। तो इसलिए एक बार डिटेल में इस पोएम को तो जरूर आप एक बार रिपीट पे सुन लो। एंड इसका सेंट्रल आइडिया क्या है ये बताती हूँ आपको कि हमें मैसेज जो है थ्रू आउट द पोएम हमें ये बताना चाह रहे हैं कि एनिमल्स को उनके नेचुरल हैबिटेट में होना चाहिए, जू में नहीं होना चाहिए, ठीक है।
तो पोएट मैसेज था। ठीक है।
टाइगर का नेचुरल हैबिटेट क्या है, जंगल, तो टाइगर को कहाँ होना चाहिए, जंगल में होना चाहिए। और एक और चीज़ शो करी है that no one likes to be trapped, किसी को भी बंद होना, केज में होना पसंद नहीं होता, किसी ह्यूमन बीइंग को भी बंद होना, केज में होना पसंद नहीं होगा। तो इसलिए everyone should have free will, तो एनिमल्स को भी हमें ट्रैप नहीं करना चाहिए। ये दो मैसेजेस उन्होंने हमें दिए हैं, ठीक है, कि एक तो नेचुरल हैबिटेट में होना चाहिए, प्लस किसी को भी जो है हमें केज में नहीं रखना चाहिए, ठीक है। तो फिगर ऑफ स्पीच पे फोकस करते हैं अब हम। तो सबसे पहले आता है एलिट्रेशन। एलिट्रेशन कहाँ यूज़ हुआ है अभी तक तो आप समझ चुके होंगे एलिट्रेशन कहाँ एलिट्रेशन कहाँ कहाँ पे यूज़ हुआ है।
तो है।
He stalks in his vivid stripes में, stalks, stripes, he should be lurking in shadow, तो शुड एंड शैडो ऐसे स्टार्ट हो रहे हैं। वेयर प्लम्प डियर पास, तो प्लम्प भी पी से शुरू हो रहा है, पास भी पी से शुरू है। He hears the last voice at night, ये भी हमारा क्या है, एक एलिट्रेशन है। नेक्स्ट पीछे हमारी रेपिटेशन।
फिगर ऑफ स्पीच
रेपिटेशन क्या होता है, जब भी कोई वर्ड रिपीट हो रहा होता है तो उसको रेपिटेशन में कंसिडर करा जाता है। तो यहाँ पे bearing his white fangs his claws, तो his repeat हुआ है, this is repetition. Next metaphor. Metaphor मैंने आपको बताया क्या होता है, जब भी कंपैरिजन होता है without using like and as, तो उसे कम, हम क्या कहते हैं, मेटाफर कहते हैं। तो on pads of velvet quiet, तो जो टाइगर के जो पैर थे, ठीक है, जो उसके पॉज होते हैं उसको कंपेयर करा गया है फॉर वेलवेट, वेलवेट से कंपेयर, उनके जो पॉज होते हैं, कभी आपने किसी कैट के या बहुत फरी फरी से होते हैं ना सारे एनिमल्स के पॉज, तो वैसे ही जो टाइगर है उसके जो पॉज हैं यानी कि जो उसके पैर है वो बहुत सॉफ्ट हैं, वेलवेट जैसे हैं, तो इसलिए कंपैरिजन हुआ है। बट कंपैरिजन में लाइक और एज का यूज़ नहीं करा है। लाइक और एज यूज़ होता है तो वो सिमिली होती है। यहाँ पे पोएट ने जो टाइगर है उसके पॉज को कंपेयर करा है विद वेलवेट, यानी कि वो बहुत सॉफ्ट हैं, तो इसलिए यहाँ पे कौन सा Poetic Device यूज़ हुआ है, मेटाफर यूज़ हुआ है, ठीक है। On pads of velvet quite, उसके पैरों को वेलवेट से कंपेयर करा गया। नेक्स्ट ऑक्सीमोरॉन। ऑक्सीमोरॉन क्या होता है, ये एक फिगर ऑफ स्पीच है जिसमें टू अपोजिंग टर्म्स को एक साथ यूज़ करा जाता है, यानी कि टू अपोजिट वर्ड्स को एक साथ यूज़ करा जाता है। तो जैसे कि क्वाइट रेज, क्वाइट मतलब शांत और रेज मतलब एंगर, ठीक है।
गुस्सा।
तो ये एक बिल्कुल ही अपोजिट हो गए, शांत होना और गुस्सा होना, और इनको इकट्ठा यूज़ करा गया है, तो ये क्या हुआ हमारा ऑक्सीमोरॉन, ठीक है। और Poetic Devices की वीडियो में मैंने आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स के थ्रू इन सभी Poetic Devices को एक्सप्लेन करा था। राइमिंग वर्ड्स कुछ देख लो, cage, rage, grass, brass, edge, village, bars, visitors, cars, stars, ठीक है। And now let's see the word meanings of this poem, जो कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग्स है। स्टॉक्स, स्टॉक्स फॉलोज, विविड मतलब क्या है, ब्राइट कलर। इसके ऊपर आपका कोई भी सिनोनिम बेस्ड क्वेश्चन बन के आ सकता है। विविड मतलब ब्राइट कलर, तो ब्राइट मतलब क्या है, विविड हो गया। नेक्स्ट पैड्स, पैड्स क्या है मैंने आपको बताया, पॉज ऑफ टाइगर, ये आर यहाँ नहीं है, रेज मतलब एंगर, ठीक है। लर्किंग, लर्किंग मतलब क्या होता है, वो है lurking in the shadows of the grass, यानी कि जो टाइगर है उसे तो ग्रास के पीछे छुपना चाहिए, किसका वेट करने के लिए, प्लम्प डियर का। तो लर्किंग मतलब क्या हुआ, to be hidden as to wait for your prey, ठीक है। नेक्स्ट स्नार्लिंग मतलब क्या है, warning sounds made by animals, वो गुर्राते हैं ना उसको कहते हैं स्नार्लिंग, ठीक है। बेयरिंग मतलब अनकवर्ड, वो है baring his white fangs his claws, तो जो है अनकवर करना, यानी कि जो हमारा टाइगर है उसको तो अपने दिखाने चाहिए वाइट फैंग्स, वाइट क्लॉज, और सभी बाकी के प्रेस जो है उनको डराना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट फैंग्स मतलब क्या होता है, शार्प टूथ ऑफ एनिमल, तो उनके वो जो कार्निवोर्स के और जितने भी एनिमल्स होते हैं जो शार्प वाले टूथ होते हैं उन्हें फैंग्स कहते हैं, ठीक है। कॉन्क्रीट क्या हुआ, he is behind the concrete cell, वो एक लाइन है ना हमारी ऐसी इजी। कॉन्क्रीट क्या है, building made of brick, cement, sand and water, ठीक है। तो वो तो उसकी जो स्ट्रेंथ है कहाँ है, जू की दरवाज़ों के पीछे, जू के जो बार्स हैं उसके पीछे हैं, ठीक है। तो ये कॉन्क्रीट हो गया। तो with this guys short revision, quick revision हमारा इस पोएम का भी हो गया है। एंड इसका सेंट्रल आइडिया आपने समझ लिया क्या है, दैट जो है टाइगर्स को अपने नेचुरल हैबिटेट में होना चाहिए and everyone should be free, ठीक है, हमें किसी को भी केज नहीं करना चाहिए। तो with this let's move on to the next poem, that is our ball poem. And patrolling मतलब क्या होता है, पेट्रोलिंग कार्स, वो जो गार्ड वाली कार्स होती है, जू ना जब बंद होने वाला होता है उससे पहले एक कार घूमती है देखने के लिए कि कोई रह तो नहीं गया या कोई गेट तो खुला नहीं रह गया किसी जू का, यानी कि किसी भी एनिमल वाली जगह का, या फिर कोई इंसान रह ना गया हो जू के अंदर। तो लास्ट में पेट्रोलिंग कार यानी कि गार्ड्स होते हैं और वो सबको चेकिंग करते हैं, तो उन पेट्रोलिंग कार्स को रेफर करा गया है। तो पेट्रोलिंग मतलब टू गार्ड, ठीक है। तो अब मूव करते हैं नेक्स्ट पोएम पे, that is पोएम पे मूव करते हैं, दैट इज बॉल पोएम।
Next Ball poem.
तो बॉल पोएम को भी एक बार अच्छे से रिवाइज कर लेना बिकॉज ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पोएम है। एंड इस पोएम में आपने देखा है दैट पोएम हमें या फिर जो हमारे पोएट है हमें क्या मैसेज दे रहे हैं, दैट हमें पता चला जब वो बच्चे की बॉल पानी में गिर जाती है तो वो बहुत सैड होता है और उसको वो नई बॉल भी दिला के दे सकते थे, बट वो कहते हैं नई बॉल मैं क्यों नहीं दिलाऊंगा, क्योंकि वो सेम नहीं रहेगी, क्योंकि उस बॉल के साथ उसकी मेमोरीज थी। हम सब कुछ पैसों से नहीं खरीद सकते हैं, मेमोरीज भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। प्लस उन्होंने ये बताया कि लॉस, कोई भी तरीके का जो लॉस होता है उसे हमें जो है सफ़र करना पड़ता है। तो बहुत सारे मैसेजेस पोएम ने दिए हैं, पोएट ने हमारे को, तो एक बार आप पोएम को रिवाइज कर लेना। Now let me tell you the word meaning of this poem. तो अल्टीमेट वर्ड का मतलब यहाँ पे फाइनल है। शेकिंग ग्रीफ, जब बच्चा बहुत ज़्यादा सैड हो जाता है तो वो यूज़ करते हैं शेकिंग ग्रीफ। तो sadness which greatly affects the boy को शेकिंग ग्रीफ रेफर करा गया है। रिजिड मतलब होता है स्टिफ हो जाना बिल्कुल। ट्रेम्बलिंग मतलब शिवरिंग यानी कि शेक करना थोड़ा सा। नेक्स्ट इंट्रूड, इंट्रूड तो पोएट कहते हैं ना कि आई विल नॉट इंट्रूड, यानी कि मैं बच्चे को जाके जो है आ, बिल्कुल भी उसकी सिचुएशन में एंटर नहीं करूँगा। तो इंट्रूड मतलब क्या होता है, एक ऐसी सिचुएशन में अगर आप किसी सिचुएशन में हो और आप नहीं चाहते हो कि कोई आपको आके परेशान करे तो उसको इंट्रूड कहते हैं। To enter in a situation where one is not welcome, ठीक है। नेक्स्ट अ डाइम, वो कहते हैं ना a dime another ball, a dime क्या है, टेन सेंट्स होते हैं यूएस करेंसी के, ठीक है। नेक्स्ट पोजेशन, समथिंग ओन और पोसेस, जो भी चीज़ आप पोजेस करते हो उसको पोजेशन कह देते हैं। External, superficial, desperate, hopeless, epistemology of loss. अब ये क्या है, तो पोएट कहते हैं एक लाइन में एपिस्टेमोलॉजी ऑफ लॉस, तो understanding the nature of loss, ठीक है। तो एपिस्टेमोलॉजी मतलब होता है किसी भी चीज़ की नॉलेज होना। तो पोएट चाहते हैं कि वो एक बच्चा जो है अभी इतनी छोटी उम्र में ही लॉस की जो एपिस्टेमोलॉजी है उसको सीख ले, यानी कि वो लॉस भी समझ जाए कि कभी ना कभी लाइफ में कुछ ना कुछ हमें खोना पड़ता है, तो वो एपिस्टेमोलॉजी ऑफ लॉस को आज समझ रहा है, ठीक है। और एपिस्टेमोलॉजी का ये याद रख लो, ये ग्रीक वर्ड से बना है। Episteme means knowledge and it comes from a word meaning to understand, ठीक है। Epistemology. Now let's move on to some of the poetic devices.
Poetic device ये
तो alliteration has been used in the line no one buys a ball back, तो बी से बायस, बी से बॉल, बी से बैक। पर्सोनिफिकेशन यूज करा गया है। Personification has been used in the third line merrily bouncing down the street. तो बेसिकली मेरीली मतलब खुश होना, बॉल के लिए यूज़ करा गया है खुश होना। बॉल में कोई ऐसा इमोशन नहीं होता है खुश और सैड वाला, तो merrily bouncing down the street यानी कि बॉल को जो है पर्सोनिफाई करा गया है। नेक्स्ट मेटाफर, मेटाफर आप समझ चुके हो क्या होता है, जब भी कंपैरिजन होता है without using like and as. तो यहाँ पे पोएट कहते हैं it is a literary device in which word phrase is symbolically applied to the things which it not literary applicable, यानी कि अगर कोई कंपैरिजन होता है। In the poem poet says ball will be lost always, तो यहाँ पे बॉल से वो सिंबलाइज करना चाह रहे हैं कि हमारी दुनिया के कोई भी पोजेशन कभी ना कभी जो है हमसे खो सकते हैं। खाली बॉल नहीं, वो कहते हैं ना balls balls will be lost always, यानी कि बॉल ही नहीं बहुत भी और चीज़ें जो है हम लूज़ कर सकते हैं। तो इस एपिस्टेमोलॉजी ऑफ लॉस को हमें समझ जाना चाहिए।
पे बॉल्स यहाँ पे।
तो इसको दो चीज़ों से सिंबलाइज करा गया है, एक तो whatever possession that we lose and secondly it also refers to the childhood which we have lost and it will never come back. तो basically balls balls will be lost always से वो चाइल्डहुड को भी रेफर कर रहे हैं और जो कुछ भी पोजेशन हम कभी खो देते हैं उसको भी।
ओके, तो with this next
guys ball poem के इंपॉर्टेंट Poetic Devices मैंने आपको बता दिया। प्लस आप Poetic Devices को डिटेल में समझना चाहते हो तो वीडियो गिवन है, अब जो है आप लोग अच्छे तरीके से अपना रिविजन करो एंड uh, यहाँ पे इस पोएम, इस वीडियो के अंदर हमने बेसिकली वर्ड मीनिंग्स पे भी फोकस कर लिया है, सेंट्रल आइडियाज़ को समझ लिया है एंड एक शॉर्ट थोड़ा सा समराइज कर लिया अपनी सारी की सारी पोएम्स को। अब अगर आपको डिटेल में देखना है, जैसे टाइगर इन द ज़ू, उसको एक बार डिटेल में पढ़ लेना, बॉल पोएम को डिटेल में पढ़ लेना, अभी तक नहीं पढ़ा है तो, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट गिवन है। Best of luck for your exam and अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहो। एंड अगर कोई क्वेरीज है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो। एंड प्लेलिस्ट मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में one shot revision series paste कर दिया, जिसमें सारे ही चैप्टर के एक्सप्लेनेशन वीडियोस मैंने आप लोगों के लिए टर्म वन की पेस्ट करी है। तो जल्दी से चैप्टर को अच्छे तरीके से जो है थोड़ी स्पीड तेज करके रिवाइज कर लो and I meet you in the next video.